जय श्री श्याम, राधे राधे। Radha rukman ki rasoi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे leswa ka achar, जिसे कई लोग लसुड़े भी बोलते हैं या गोंदे भी बोलते हैं। और ये आचार हम आज बिना कैरी के बनाकर तैयार करेंगे। कैरी डालकर गोंदे का अचार कैसे बनाएं, इसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, उसका लिंक मैं आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में, तो आप उसे भी एक बार ज़रूर से देखिएगा। और आप इस तरीके से अचार बनाएंगे ना जैसे आपको मैं बता रही हूँ, तो आपका ये अचार सालों साल चलेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। गोंदे के अचार में फंगस बहुत जल्दी लग जाता है, लेकिन मैं आपको बताऊँगी उस तरीके से बनाएंगे तो ये अचार आपका बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और बहुत ज़्यादा पसंद आएगा सबको। और एक बार अगर आप मेरे तरीके से ये अचार बना लेंगे ना तो हमेशा आप इसी तरह से बनाकर खाएंगे। और इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए Radha rukman ki rasoi को और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपके पास में नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच सके। तो देखिए, इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी ले ली है और एक बड़े पतीले में मैंने ले लिया है पानी। पानी को मैं उबालने के लिए मैंने चढ़ा दिया है, हल्दी उसमें हमने डाल दी है। अब मैंने यहाँ पर ये गोंदे लिए हैं, जिन्हें लेसवे भी बोलते हैं। इनको मैंने अच्छे से पानी से वॉश कर लिए हैं। ये देखिए, इस तरीके से आते हैं मार्केट में। तो इनकी जो कैप है ना, हमको ये हटानी नहीं है, ना ही डंठल वगैरह तोड़ने हैं। इसके सहित ही हमको इनको पानी में उबालना है, वरना हमारे गोंदे चिपचिपे हो जाएंगे और अचार हमारा ख़राब होने का डर रहता है। तो ये तो आपका पहला टिप हुआ कि आप इनकी कैप भी मत उतारिएगा और डंठल सहित इनको पानी में इस तरह से डाल दीजिएगा, बहुत ही हल्के हाथों से। और जब हम इनको बॉईल करेंगे ना, वो भी हम इनको बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करेंगे। समर की जो भी सब्जियां आती है ना फ्रेंड्स, या जो जिनका अचार डलता है, हमें ज़रूर से खानी चाहिए, चाहे वो कोई भी सब्जी हो, सब्जी के रूप में खाएं या फिर उसका अचार बनाकर उसको स्टोर करें। और गोंदे का अचार तो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो बस सारे गोंदे इस तरह से हम इस पानी में डाल देंगे। और हल्दी डालने का बस एक ही कारण है कि गोंदे का कलर जो है ना वो बहुत ही सुंदर हो जाएगा। तो बस सारे गोंदे मैंने पानी के अंदर डाल दिए हैं। एक बार बहुत ही हल्के हाथों से इसको हम चला देंगे अच्छे से। और ये काम बिल्कुल आप हल्के हल्के हाथों से कीजिएगा। मैंने वीडियो की स्पीड थोड़ी सी बढ़ा रखी है, इसलिए आपको लग रहा होगा मैं जल्दी जल्दी कर रही हूँ। अब इनको हमको ज़्यादा बॉईल नहीं करना है कि बहुत ज़्यादा चिपचिपे से हो जाए एकदम। बस हल्का सा इनको पाँच मिनट के लिए इनमें उबाल आने देंगे। बस उबाल आ चुका है तो बस गैस की फ्लेम को मैं बंद कर दूंगी और चेक कर लेंगे एक बार कि ये बिल्कुल हल्के से मुलायम हो गए। और देखिए, एक गोंदा मेरा इसमें से फट गया है, तो मैं इसको बिल्कुल बाहर निकाल दूंगी। इसको आप तुरंत बाहर निकाल दें, बिल्कुल जो आपका इस तरह से टूट जाए या फट जाए तो उसको आप बाहर कर दें। अब इस गोंदे को हम बाहर निकाल लेते हैं। किस एक पतीले के ऊपर कोई जाली वगैरह रखिए और सारे गोंदे उसके अंदर निकाल लीजिए ताकि पानी पूरा इनका निकल जाए। इस तरह से आप सभी को बाहर कर लीजिए। और इस समय भी ध्यान रखिएगा कि इनकी कैप वगैरह बिल्कुल भी नहीं उतरे। बिल्कुल हल्के हाथों से आपको सारे ये गोंदे इस तरह से निकाल कर बाहर कर लेने हैं।
और देखिए कलर कितना सुंदर आया ना हल्दी डालने से, इसीलिए हमने इसमें पहले हल्दी डाली है। तो अब मैं जो इतने गोंदे हैं ना, इनको तो मैं पहले फैला दूंगी और बाद में ये बाकी के निकाल लेती हूँ। तो चलिए इनको तो मैं पहले फैला आती हूँ एक बार और इनको बाद में निकालेंगे। तो उनको मैंने फैला दिए हैं कपड़े के ऊपर और इनको भी अब निकाल लेते हैं। तो सारे गोंदे इसमें से निकल चुके हैं और देखिए मैंने यहाँ पर कपड़े पर इनको फैला दिया है। आप चाहें तो दो घंटे की इनको धूप दिखा दीजिए या फिर इनको आप फ़ैन के नीचे तीन से चार घंटे के लिए अच्छे से सूखने जी दीजिए। जब तक ये अच्छे से सूख नहीं जाएंगे ना, हम इनकी ये कैप जो है ना वो नहीं उतारेंगे, वरना हमारा अचार ख़राब होने का डर रहता है। ये आपका दूसरा टिप है कि आप तीन से चार घंटे के लिए फ़ैन के नीचे अच्छे से सुखाइएगा या फिर दो घंटे की धूप दिखा दीजिएगा। तो देखिए मैंने इनको तीन से चार घंटे के लिए अच्छे से सुखा दिया है, गोंदे हमारे बढ़िया से सूख चुके हैं। अब बिल्कुल हल्के हाथों से इस तरह से आप इनकी कैप उतार लीजिए। आराम से इनकी कैप ये उतर जाएगी जब ये अच्छे से सूख जाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल हल्के हाथों से ये काम करना है कि अंदर का जो इनका चिपचिपापन सा एक होता है ना इसके अंदर, वो बिल्कुल भी बाहर नहीं आना चाहिए। उसी से हमारा जो ये अचार है ना, इसमें फंगस लग जाता है और ख़राब हो जाता है। तो बहुत ही आसानी से ये काम हो जाएगा और बस सारे गोंदों के इसी तरह से उतार कर हम तैयार कर लेंगे। और देखिए बहुत ज़्यादा हमने इनको बॉईल भी नहीं किया है, बस इसी तरह से करना है आपको। तो सारे गोंदों के मैं उतार लूँगी और इनको तैयार कर लूँगी। ये देखिए मैंने सभी के अच्छे से उतार लिए हैं। अब फिर से इनको हम धूप दिखा देंगे, धूप नहीं सॉरी, मैं पंखे के नीचे सुखा रही हूँ, तो मैं फिर से इनको दो घंटे पंखे के नीचे अच्छे से और सुखाऊंगी। कुल मिला के मैंने इनको पाँच छः घंटे के लिए पंखे में अच्छे से सुखाया है, तो आपका अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अब मैंने कुछ मसाले ले लिए, पाँच चम्मच मैंने यहाँ पर सौंफ लिए, दो चम्मच मैंने काली सरसों लिए, जो राई के दाने आते हैं ना ब्लैक वाले, वो लिए, बारीक वाली राई। तीन चम्मच मैंने यहाँ पर पीली सरसों ले ली है। इसकी पीली दाल भी मिलती है, सरसों की दाल अचार वाले में डालने के लिए, अगर आपको वो मिल जाए आप वो भी ला सकते हैं। और यहाँ पर मैंने वन टीस्पून ले लिए काली मिर्ची साबुत और वन टीस्पून ही मैंने दाना मेथी ली है। दाना मेथी इससे ज़्यादा मत लीजिएगा। और आधा चम्मच मैंने यहाँ मगरेल ले लिए, जिसको कलौंजी भी बोलते हैं, और आधा चम्मच ही सौंफ ले लिए। इन दोनों को हमें साबुत ही रखना है, अलग रखेंगे, इनको मिक्स नहीं करेंगे। तो चलिए अब सबसे पहले मैंने एक पैन गरम कर लिया है ऐसे ही, और इसको सौंफ को हम रोस्ट कर लेंगे बिना कुछ डाले, हल्का सा इसको रोस्ट करके, और इसमें काली मिर्ची भी डाल देते हैं। और बस मीडियम फ्लेम के ऊपर इसको आप रोस्ट कर लीजिए। रोस्ट करने से क्या होगा ना, एक तो जो मसाले का जो मॉइस्चर होता है ना वो बिल्कुल निकल जाता है, तो अचार हमारा ख़राब नहीं होता है। ये आपका तीसरा टिप हुआ। या फिर आप इसको धूप भी दिखा सकते हैं, पर धूप दिखाने से जो सौंधी सौंधी सुगंध आती है ना, जो सेकने से, वो नहीं आती है। इसलिए मैं हमेशा मसालों को इसी तरह से भून लेती हूँ, कभी भी धूप नहीं दिखाती, उससे बहुत ही अच्छी खुशबू हो जाती है मसालों में। तो बस इसी तरह से आपको सौंफ को सेक लेना है, बहुत ज़्यादा इसको ब्राउन नहीं करना है। तो बस सौंफ तो हमारी तैयार हो चुकी है, इसको ठंडा कर लेते हैं। अब मैंने गरम पैन के अंदर ही पीली सरसों डाल दी है। गैस की फ्लेम को देखिए मैंने बिल्कुल इस समय बंद किया हुआ है।
आपको गैस की फ्लेम को ऑन करके इसको नहीं सेकना है और बस पीली सरसों को गर्म पैन के अंदर आप इस तरह से अच्छे से थोड़ा सा चला लीजिए ताकि इसका भी जो मॉइस्चर है ना वो बिल्कुल निकल जाए। और जो राई है, जो हमने ब्लैक सरसों ली है, उसको हमें बिल्कुल भी नहीं सेकना है, उसको हम यूं ही पीस के तैयार कर लेंगे। राई का हम बिल्कुल फाइन पाउडर बनाएंगे। और जो ये पीली सरसों है इसको हम दरदरा सा पीस लेंगे, जैसे पीली सरसों की दाल आती है ना मार्केट में, बिल्कुल उसी तरह से। और जो सौंफ और काली मिर्ची है उसको भी हम दरदरा कर लेंगे। और जब वो दरदरी हो जाएगी तब उसके अंदर हम मेथी के दाने डालेंगे और बस जस्ट एक सेकंड के लिए मिक्सी को चलाकर बंद कर देंगे ताकि मेथी के भी थोड़े से टुकड़े हो जाए। तो देखिए मैंने सौंफ को एक बार चलाकर दरदरा सा पीस लिया है। अब इसके अंदर मैं डाल दूँगी मेथी के दाने और बस एक सेकंड इसको चला लूँगी और बस फिर इसको मैं रख दूँगी। तो मैंने सारे मसालों को पीस के तैयार कर लिया है। काली सरसों को तो मैंने बिल्कुल फाइन पाउडर बना लिया है। ये देखिए जो राई के दाने लिए थे, जो पीली सरसों ली थी, इसको मैंने दरदरा सा कर लिया है। जैसे मार्केट में आती है, हल्की हल्की इसमें दाल भी नज़र आ रही है और ये दरदरी सी हो गई है। आप चाहें तो इसकी पीली सरसों की दाल भी ला सकते हैं, आराम से मिल जाती है। और सौंफ को भी मैंने दरदरा सा कर लिया है और जो कलौंजी और सौंफ अलग से लिए थे इनको मैंने इस तरह से साबुत ही रख लिया है। तो चलिए अब अचार बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने एक बड़ा बर्तन ले लिया है, बड़ी कढ़ाई या पतीला कुछ भी ले लीजिए, उसमें ऑयल डाल दीजिए। तो मेरे जो लेसवे थे ना वो डेढ़ के जी थे पूरे, उसमें से डंठल वगैरह थोड़े से निकल गए, बाकी वो डेढ़ किलो थे। तो उस हिसाब से मैं एक बार इसमें आधा के जी सरसों का ऑयल डाल रही हूँ। बहुत ही अच्छे से गर्म कर लिया है। चेक करने के लिए इसमें डाल देंगे हम एक लौंग कि हमारा ऑयल बहुत ही बढ़िया से गर्म हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, ऑयल को ठंडा करेंगे। और देखिए सारे लेसुओं को मैं अंदर ले आई हूँ इस तरह से कपड़े पे जो मैंने फैला रखे थे। और देखिए बहुत ज़्यादा इनको मैंने चिपचिपा सा बहुत ज़्यादा नहीं पकाया है, तो अचार आपका अच्छा बनेगा। थोड़े बहुत लेसवे जो थे ना इसके अंदर वो इस तरह से खुल गए थे, तो इनको मैंने बिल्कुल साइड कर दिया है। आप बिल्कुल भी लालच करके इनको अचार के अंदर मत डालिएगा, वरना आपका पूरा अचार ख़राब हो जाएगा। आप चाहें तो इसी के अंदर थोड़े से लेसवे मिलाकर और इसकी सब्जी बनाकर तैयार कर सकते हैं। नहीं बनाना चाहते हैं तो इनको बिल्कुल साइड कर दीजिए। तो ये आपका चौथा टिप हुआ कि इस तरह से जो गोंदे आपके खुल जाए उनको आपको यूज़ नहीं करना है, वरना अचार ख़राब हो जाएगा। तो देखिए मैंने ऑयल को हल्का सा ठंडा कर लिया था, थोड़ा बहुत गर्म है अभी भी, उसमें सौंफ और मैंने कलौंजी डाल दी है, दो तीन लौंग और थोड़े बहुत साबुत काली मिर्ची के दाने डाल दिए हैं, चार से पाँच। फिर मैंने यहाँ पर हींग ले ली है। हींग आप कि, कितने फ्लेवर वाली है ये आप अपने हिसाब से देखिएगा कितनी डालनी है। मैं इसमें वन फोर्थ टी स्पून से थोड़ी सी ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि मेरी हींग बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल है। और हींग जो होती है ना अचार को प्रिजर्व करती है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है अचार में, तो ये हमें ज़रूर से डालनी है। तो बस एक बार अच्छे से मैंने इनको मिक्स कर दिया है। अब इसमें हम थोड़े से हमारे जो मसाले हैं अचार वाले वो डाल लेते हैं। सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इससे अचार का जो कलर है ना वो बहुत सुंदर आएगा। फिर मैंने यहाँ पर तीन चम्मच ले लिए टेबल स्पून जो रेगुलर हमारी लाल मिर्च होती है ना वो डाल दी है मैंने। एक चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है।
और फिर इसमें हम डाल देते हैं हमारी सौंफ जो हमने पीस के तैयार की थी, हमने पाँच टेबल स्पून ली थी। फिर इसमें हम राई का पाउडर डाल देते हैं और फिर इसी के अंदर हम डाल देंगे हमारी पीली सरसों जो हमने दरदरी तैयार कर ली है। और फिर इसके अंदर मैं डाल दूंगी वन टीस्पून, ये मेरा टेबल स्पून है तो वन टीस्पून है ये काला नमक, और वन थ्री टेबल स्पून मैं इसमें डाल दूंगी हमारा रेगुलर नमक। नमक अचार को प्रिजर्व करता है और नमक अचार में थोड़ा सा हमेशा ज़्यादा ही जाता है, उससे जो हमारा अचार है ना वो ख़राब नहीं होता है। तो हींग और नमक आप अचार में, हींग भी थोड़ी सी अच्छी डालें एकदम तेज़ क्वांटिटी की, जिसमें अच्छी सी खुशबू भी आए और अचार को वो प्रिजर्व भी करेगी, और नमक भी थोड़ा सा ज़्यादा डालना चाहिए। तो बस अच्छे से मिक्स कर देते हैं। ऑयल हमारा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, हल्का सा गुनगुना है, तो हमारे मसाले बिल्कुल भी जले नहीं हैं। अब सारे गोंदे इसके अंदर डाल देते हैं और देखिए हमारा एक भी गोंदा उसके अंदर सलवट नहीं आई है। बहुत ही अच्छे से इनको हमने पकाया था, बिल्कुल हल्का सा, तो हमारे गोंदे बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। बहुत अच्छे से इसके अंदर आप एक बार इसको मिक्स कर दीजिए और बिना कैरी के भी बहुत ही अच्छा मसाला इसका बनकर तैयार होगा और बहुत ही टेस्टी अचार बनके तैयार होगा, क्योंकि हमने इसमें पीली सरसों और काली सरसों दोनों का यूज़ किया है, तो अचार में खटाई भी बहुत अच्छे से हो जाएगी। और कई लोगों को कैरी से प्रॉब्लम होती है तो उसके बिना भी आप इस अचार को बहुत ही टेस्टी बनाकर तैयार कर सकते हैं। रात भर के लिए मैं इसी कढ़ाई में इसको रहने दूंगी और फिर अच्छे से इसको सेकंड डे मैं इसको बहुत ही अच्छे से हिला रही हूँ। कढ़ाई में रखने से क्या होगा ना, एक तो मसाला अच्छे से फूल जाएगा, पूरी रात में एकदम बहुत ही अच्छे से हमारा अचार तैयार हो जाएगा। तो बस इस तरह से मैं फिर से इसको एक बार मिक्स कर देती हूँ और अचार का मसाला देखिए कितना अच्छा हुआ है और फूल कर तैयार हो गया है। अब मैं एक बलक अलग इसको बड़े बर्तन के अंदर निकाल लेती हूँ, प्लास्टिक के बाउल में या शीशे के बाउल में आप इसको निकाल लीजिए पूरे अचार को, या आप चाहें तो किसी मर्तबान में भी निकाल सकते हैं, पर मैं इसी तरह से खुले बाउल में निकाल रही हूँ ताकि एक बार इसको फिर से हम मिक्स कर सकें। अब मैं इसको कपड़े से ऊपर से कवर कर दूँगी पूरा, क्योंकि हम अचार को दिखाएंगे धूप। तो इस तरह से आप कोई भी सूती कपड़ा ले लीजिए, कोई दुपट्टा ले लीजिए और इससे इस तरह से इसको कवर कर दीजिए पूरा अच्छे से। कपड़ा आपका कॉटन का ही लीजिएगा आप, और इस तरह से पूरा अच्छे से बांध के इसको हम कवर कर देंगे। अचार को धूप दिखाने से अचार की जो ड्यूरेबिलिटी होती है ना वो बढ़ जाती है, और दूसरा अचार का जो टेस्ट होता है ना वो भी बहुत अच्छा हो जाता है। तो बस इस तरह से मैंने पूरा इसको कवर कर दिया है। अब इसको हम धूप दिखाएंगे दो दिन के लिए, तीन से चार घंटे की आराम से। अभी धूप बहुत अच्छी आ रही है तो अचार के अंदर बहुत ही अच्छे से धूप लग जाएगी, तो हमारा अचार बहुत ही जल्दी भी बन जाएगा और टेस्टी भी होता है। धूप हमेशा अचार को दिखाते रहना चाहिए।
तो हमारा अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। वैसे भी अभी तो हम दिखाते ही हैं जब बनाते हैं, बाद में भी हमको बीच बीच में अचार को धूप अगर हम दिखाते रहे ना तो हमारा अचार सालों साल चलता है। तो देखिए मैं दो दिन के बाद दिखा रही हूँ आपको, बहुत ही बढ़िया हमारा ये अचार बनकर तैयार हो गया है। अब अगर आपको ये अचार साल भर के लिए स्टोर करना है ना तो आपको इसको पूरा ऑयल से कवर करके रखना होगा। जिस भी आप मर्तबान में डालें बिल्कुल सूखा जार लीजिए, धूप दिखा के अच्छे से उसको पहले साफ़ कर लीजिए और बिल्कुल सूखा लीजिएगा। उसमें भरने के बाद में फिर आप इस अचार पे अच्छे से तेल से कवर कर दीजिए तो आपका अचार सालों साल चलेगा। और देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में ही, मसाला भी बहुत अच्छा हुआ है। तो आप एक बार मेरे तरीके से ये अचार बना लेंगे ना तो सारे तरीके भूल जाएंगे। और इस तरह से ऑयल से कवर कर दीजिए जब इसको आप किसी मर्तबान में भर के रख दें। तो बस आप भी ये लेसवे गोंदे जो भी आप इनको बोलते हैं इसका अचार बनाइए और एंजॉय कीजिए और मुझे ज़रूर से बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी ये पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर से कीजिएगा। जय श्री श्याम, राधे राधे।